हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम एकदम सिंपल तरीके से और कम सामान में तैयार होने वाली रेसिपी बनाएँगे। हम बनाएँगे मटर पुलाव।
फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।
मटर पुलाव बनाने के लिए गैस पर मैंने कुकर रखा है। सबसे पहले हम इसमें दो चम्मच घी डालेंगे। आप चाहे तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घी गर्म होते ही हम इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। इसके बाद ये दो तेज पत्ता डालते हैं, एक बड़ी इलायची, दो से तीन लौंग और ये दालचीनी डालते हैं। इसे हम हल्का सा भून के लेते हैं। अब हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और एक से दो हरी मिर्च। दो मिनट के लिए भून के लेते हैं। इसके बाद डालेंगे कटा हुआ प्याज। प्याज को हमें अच्छी तरह से फ्राई करके लेना है। प्याज अच्छा सा सॉफ्ट हो गया है। अब हम डालेंगे एक कप मटर। इसे हम चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भून कर लेते हैं। अब हम दो कप बासमती चावल डालते हैं। चावल को अच्छे से चार से पाँच बार धो के लेना है। मैंने यहाँ पहले से ही चावल वॉश करके रखा था। चावल को अच्छे से मिला देते हैं। अब हम इसमें पानी डालेंगे। दो कप चावल के लिए हम चार कप पानी डालते हैं। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और मिक्स कर लेते हैं। अब कुकर का ढक्कन बंद करके दो सीटी आने तक पकने देते हैं। गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है। सीटी हो गई है। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। पूरी हवा जाने के बाद ही कुकर का ढक्कन निकालना है। आप देख सकते हैं पुलाव अच्छे से पक गया है। इसे हम दाल फ्राई के साथ खा सकते हैं। हमारा मटर पुलाव रेडी हो चुका है।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching my video.